So a very good evening to everyone. आइए चर्चा करते हैं एक कि मैंने एक वीडियो बनाया था फंडामेंटल प्रॉब्लम। अब मैं और फंडामेंटल प्रॉब्लम के और अंदर घुस जाता हूँ कि what is the main problem. ठीक है, इसको विषय रस के नाम से ले सकते हैं, विषयों में रस का होना। ठीक है, हमने रस पढ़े हैं, हिंदी में रस होते हैं, वीर रस और पता नहीं छः सात रस होते हैं, सौंदर्य रस और पता श्रृंगार रस और कई सारे हैं, उसके कई कवि भी हुए हैं। तो आज रस पर ही बात करते हैं कि रस क्या है और ये कितना खतरनाक है और इसने तुम्हें कितना बांध रखा है। रस, रस मतलब समथिंग लाइक जूस, ठीक है। लेकिन मैं तुमसे सच कहूँ, विषयों में रस, विषयों में रस, तुम कहोगे ये क्या है? <clears throat> विषयों में रस का होना मतलब विषयों में आनंद, मतलब मन ने सोचा और तुमने उसको देखा भी नहीं पर तुमने आनंद ले लिया। उदाहरण के लिए समोसा हलवाई के यहाँ बन रहा है, पर तुम्हारे मन में विचार समोसे का आया, बढ़िया पानी बरस रहा है, पकौड़ी आई, मुंह में लार टपकने लगी, रस, रस है ये, रस एक किस्म का बंधन है। वहाँ छोले भटूरे बन रहे हैं बहुत बढ़िया श्री के यहाँ, आ हा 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 गर्मा गर्म। या दिल्ली में रहते हो तो किसी एक बहुत दो चार बहुत अच्छे छोले भटूरे वाले हैं, सोच के ही रस आ रहा है। भोजन में रस, विचार में रस है। समझने का प्रयास करना, जो बहुत बारीकी से कहता हूं, रस। स्त्री के बारे में कल्पना कर रहे हैं तरह तरह की ऑर्गन्स की और तरह तरह की प्रक्रियाएं कर रहे हैं, मन में हो रही है, स्त्री कहीं है ही नहीं सामने, कल्पना ही हो रही है। या वीडियो में देखा एक स्त्री को थोड़े कम कपड़े पहने हुए और रस, रस और आनंद हो रहा है। यही सबसे बड़ा बंधन है, मैं तुमसे कहता हूं, यही है सब, मैं समझ गया हूं। ये विषयों में रस नहीं होना चाहिए क्योंकि यही बॉन्डेज है। हम कल्पना कर लेते हैं कि आनंद हो रहा है, लेकिन आनंद तो वो नहीं है। वो रस कभी आनंद नहीं दे सकते विषयों के, मैं तुम्हें बता दे रहा हूँ। उनकी गति हमेशा तुम्हें <clears throat> दुखी में अंत होगा उनका, उनका कभी अंत सुखी नहीं हो सकता। काम है, क्रोध, इनका, इनका काम क्रोध लोभ का भी रस है। मैं एक आदमी सज्जन से सुन रहा था, वो कह रहे थे कुछ लोगों को लड़ाने में मजा आता है, लड़ने में मजा आता है, लड़ने में रस ले रहे हैं। हाँ, जिद्दू कृष्णमूर्ति को सुन रहा था मैं एक दिन, बिल्कुल सही कह रहे हैं। ठीक है, विषयों में रस, क्रोध में रस ले रहे हैं। कुछ ऐसी महिलाएँ हैं जिन्हें लड़ने में लड़ेंगी नहीं तो उनके भोजन नहीं पचेगा, ठीक है। तो ये क्या है? ये हमें रस मिल रहा है, ये साथ में बैठ के भी मिल रहा है, दोस्त गप मार रहे हैं, बातें चल रही हैं, ताश खेल रहे हैं, जुआ खेल रहे हैं, शराब पी रहे हैं, रस मिल रहा है। ये रस कहाँ है, किसमें आ रहा है? ये मन में आया है। तो ये जो बंधन रसों का है, ये रसों का बंधन ही तो सबसे खतरनाक है और इसे ही तो हटाना है, यही तो असली बॉन्डेज है। और कहाँ कौन सी बॉन्डिंग दिख रही है mind की? यहाँ बैठा हूँ, कल्पना कर रहा हूँ, परेशान हो रहा हूँ, सिर्फ कल्पना करने से कि मान लो मेरी गर्लफ्रेंड किसी दूसरे से तो बात नहीं कर रही, मेरी नहीं कर सकती, मुझे मालूम है। <laughs> खैर, तुम समझने का प्रयास करो। तो रस यही है सबसे बड़ा दुश्मन, ठीक है। तो विषयों में रस को काटने की जो मैकेनिज्म है वही फ्रीडम और सेल्फ को जानने की मैकेनिज्म होगी। और मैं तुमसे सच कहता हूँ, वही मैकेनिज्म है सब कुछ अपने आप को जानने की। क्यों मन रस में आन, विषयों के रस में आनंदित हो रहा है, क्यों नहीं ये न्यूट्रल हो रहा है? वो कहते, सुंदरकांड में कहते हैं, कामादि दोषम रहितम, परमेश्वर के लिए कहा गया है। काम एक दोष है और हम उसके गुलाम हैं। मैं खुद भी हूँ, मैं कहता हूँ, मैं स्वीकारता हूँ, ठीक है, लेकिन मैं उसे काट दूंगा, ये तय बात है। आजकल मेरा युद्ध उसी से चल रहा है, बस 24 घंटे पिछले डेढ़ महीने से मैं युद्ध ही कर रहा हूँ उससे कि बस ख़त्म करो इन विषयों को, <clears throat> ठीक है। तो इस तरीके से तुम जब अपने असली दुश्मन को पहचान जाते हो जो तुम्हारे मुक्ति में बाधक है, वो मन में पैदा होने वाला रस है जो विषयों से जुड़ा हुआ है। तो इस दुर्जेय मन रूपी, मन में पैदा होने वाले विचार रूपी रस को मारो, ठीक है, यही तुम्हारा सबसे बड़ा शत्रु है। और इसे कैसे मारोगे वो तुम देखते हो, मैं कसरत कर करके कर करके हिल हिल के <clears throat> खैर आजकल मेरी कमर में थोड़ा दर्द होने लगा है, पता नहीं कैसे। तो इस तरीके से उन्हें काटो, ठीक है, और तुम मुक्त हो के मैं तुमसे सच कहता हूँ, तुम्हें मुक्ति मिलेगी इन्हीं रसों से। और अगर कुछ समझ में नहीं आता तो परमेश्वर से सच्चे मन से प्रार्थनाएं करो कि हमें इससे मुक्ति दिलाएं, हमें मुक्ति चाहिए, वो मेरा अधिकार है, ठीक है। तो मुक्ति रसों से मुक्ति है, विषयों से मुक्ति है। खाली बैठे रहो, मन को पढ़ते रहो और काम करते रहो, एक दिन ये सब खत्म हो जाएगा, ठीक है। चलिए, धन्यवाद। <clears throat>